हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह का सात बजने वाला है और ये जा रहे हैं ऑफिस। और आप लोग देखे थे कि इनका रखा हुआ था टिफ़िन, लेकिन ये लेके क्यों नहीं जा रहे हैं? क्योंकि <laughs> ये जो रात में आए थे ना तब लेकर आए थे और यहीं पे रखा है और अभी इसे वॉश करना है और फिर से भेजना है। अब आज मॉर्निंग की शिफ्ट है तो भेजना ही है ना। तो ये चले गए हैं। और ये देखिए पूरे घर में अगरबत्ती ना जगह जगह आप लोग को दिखेगी। और आप लोग कहते हैं ना कि एक जगह फिक्स कर लीजिए आप अगरबत्ती जलाने की, लेकिन हमारे यहाँ ये एक जगह नहीं लगाते हैं। ये चाहते हैं ना कि पूरे रूम में, तभी मैं ढूंढ रही थी कि अगरबत्ती का धुआं आ कहाँ से रहा, तो ये देखिए खिड़की पे लगाए हैं। तो ये ये ना एक तरह से अच्छी आदत भी है, मैं ये नहीं कहूँगी कि हाँ गलत है, क्योंकि ये ना हर रूम में एक एक अगरबत्ती ज़रूर लगाते हैं और एक आंगन में भी लगाते हैं। तो वो ये चले गए नहा धो के, सुबह पूरा अगरबत्ती उत्ती जला उला के उसके बाद ही गए। और यहाँ पे मैं थोड़ा देर बैठ गई थी क्योंकि ये सात ही बजे जाते हैं ना और बच्चे सवा सात बजे तक उठते हैं। तो थोड़ा देर बैठने के बाद यहाँ पर मैं आ गई हूँ बच्चों के लिए बनाने के लिए लंच बॉक्स की बच्चे क्या लेके जाएंगे, साथ में खा के क्या जाएंगे। ये वाला टेंशन बहुत दिन से नहीं था, लेकिन हाँ एक तरह से अच्छा है। घर में बच्चे रहते हैं ना तो उतना नहीं खा पाते हैं जितना कि लेके स्कूल जाते हैं। तो घर में भी खा के जाते हैं, फिर वहाँ पे भी खाते हैं, तो एक अच्छा ही है। जो रूटीन एक बंधा रहता है ना बच्चों के लिए, तो और बच्चों का ना मन भी लग जाता है। मैं यहाँ पे देख रही थी बच्चे ऑनलाइन क्लास अटेंड कर रहे थे ना तो बोर हो जा रहे थे, तो हर चीज़ का वो हो गया था। लेकिन हाँ अब स्कूल गए हैं तो अच्छा ही है। तो यहाँ पे मैं क्या बना रही हूँ, बहुत सारा बना रहे हैं। चीनी ख़त्म हो गया था, पैनकेक बनाने के लिए जा रहे हैं। पहले मैं सोची थी ना कि एक तरफ चढ़ा देंगे लिट्टी और तावे पर बना देंगे पराठा। फिर मुझे याद आया कि जब मैं लिट्टी छानने के लिए जब तेल गरम कर ही रही हूँ तो उसी में पूड़ी छान देते हैं, जिसू पूड़ी अच्छे से खा भी लेता है। और जिया ना नाश्ते में मूसली खा के जाएगी तो उसका टेंशन नहीं है, बस उसका लेके जाने वाला टेंशन है। तो उसके लिए पैनकेक बन रहा है और जीसू भी लेके जाएगा पैनकेक और जिया भी। और साथ में जो लिट्टी, तो लिट्टी कौन लेके जाएगा? <laughs> तो जीसू लिट्टी भी लेके जाएगा। तो बहुत अब बच्चे बड़े हो गए हैं ना, तो ना थोड़ा सा तरह तरह का चीज़ ढूंढते हैं। और जीसू तो कहता है थोड़ा सा ज़्यादा दिया करिए, क्योंकि उसको बीच में भूख लग जाती है। और आजकल बच्चे क्या ना छीन छीन के एक दिन दूसरे के साथ शेयर कर कर के खाते हैं, तो एक्स्ट्रा लेके जाता है। तो बस यहाँ पे पूड़ी छन रही है, जो कि चार ही पूड़ी है, चार क्या एक रोटी का बस वो करके चार बना दे रहे हैं। और ये जीसू ये भी पूरा खा लेना बहुत बड़ी बात है। अभी देखिएगा जब उठते हैं ना बच्चे तो इतना हड़बड़ाते हैं, इतना लेट हो जाता है कि अभी एक दो पूड़ी बची जाएगी। तो बगल में चढ़ा दिए हैं पैनकेक, तो पैनकेक धीरे धीरे पक रहा है और उतने देर में मेरा बाकी सारा काम हो जाएगा। तो देखिए ध्यान देखिए मेरा ना इधर उधर सब जगह सब जगह लगा हुआ है। और सही बात बताएं तो कान भी लगा हुआ है, बच्चों को उठाना और मम्मी ये कहाँ है, मम्मी वो कहाँ है, तो ये भी लगा रहता है। तो देख लीजिए दो ठो लिट्टी छना रही है और जिसमें से ना जीसू को सिर्फ एक ही देंगे, एक रखेंगे अपने लिए। सुबह सुबह ना गर्मा गर्म लिट्टी खाने का मज़ा ही कुछ और रहता है। और ये वाली जो लिट्टी होती है ना जो सुबह बनती है, और इसकी रेसिपी आप लोग बोलो <laughs> मैं कभी भी ना कोई भी रेसिपी शेयर नहीं कर पाती हूँ। और रीज़न ये होता है ना, दस मिनट का मेरा ब्लॉग रहता है, अब उसमें जब रेसिपी बताने लगी ना तो पहली बात तो अगर कम में बताइए तो बहुत हड़बड़ाहट में बताना पड़ता है, तो फिर ऐसे बताने से क्या फ़ायदा जब इंसान सीख ही ना पाए। तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग को इत्मीनान से कोई भी रेसिपी शेयर करे, तो ये एक मेन मेरा प्रॉब्लम है जो मैं रेसिपी शेयर नहीं कर पाती हूँ। तो ये वाली रूम में आ गए हैं और पहले मैं ये सोची थी कि ये वाला रूम धोएंगे आज। पहले ना कोई प्लानिंग नहीं था कि ये काम करना है वो काम करना है, ऐसा कुछ भी नहीं था, बस अचानक में काम स्टार्ट कर दिए। पहले सोचे ना रूम धो लेते हैं, फिर उसके बाद हुआ कि ना मैट्रेस को धूप में डाल देते हैं, फिर उसके बाद हुआ कि पर्दा चेंज कर लेते हैं। तो ऐसे ऐसे करते करते आप लोग देखिएगा कि कितना सारा makeover हो गया। और वाकई बताएं ये वाला मेरा एकदम दिल लायक makeover है, क्योंकि इसमें मैं किसी का भी कोई भी आइडिया नहीं <laughs> कुछ भी लियो, ना ही बच्चों का झिकझिक है कि मम्मी ऐसे मत करिए वैसे मत करिए, ये करो वो करो। तो मैं अकेली थी और मेरे पास टाइम भी इनफ था, बहुत सारा टाइम था। तो मैं सोची थी कि आज सारा दिन मैं इस रूम में then, देने वाली हूँ और जितना भी धीरे धीरे काम करेंगे, ऐसा नहीं कि बस स्टार्ट करेंगे हड़बड़ी में, नहीं, एकदम इत्मीनान से। तो चलिए बस आप लोग के साथ शेयर करते हैं और बात करते हैं कि कैसे क्या क्या हो रहा है। तो यहाँ पे सोफ़ा पहले साइड में कर दिए। आ, मुझे ना मेन ये जो खिड़की है इसको धोना था, क्योंकि इसमें डस्ट जैसे खिड़की से ना छाई बहुत आई थी और सोफ़ा के बगल में स्पेस नहीं था, तो हम सोचे अगर धोएंगे तो सोफ़ा भींग जाएगा, इसीलिए सोफ़ा को साइड में कर दिए और खिड़की बहुत अच्छे से धो दिए। और आप लोग सोच रहे होंगे नीचे तो लोग रहते होंगे, तो नीचे कोई भी नहीं रहता, खाली अभी आने ही वाले हैं कुछ ही दिन में। और ये क्या हो गया, अभी तो बातचीत करते करते पूरा घर <laughs> तो बेड ना मैं इधर कर दी, जबकि करने का कोई वो नहीं था, लेकिन फिर भी हो गया। और थोड़ा सा मुझे टाइम लगा, वैसे नहीं कि अचानक में हो गया, लेकिन मैं वो नहीं क्लिप वीडियो नहीं बनाई थी, क्योंकि ना अब पता नहीं कैसे कैसे कितना कितना धक्का मार मार के उसको तो मैं करी। आ, तो फ़िलहाल के लिए हो गया है। और इधर रूम से ना पूरा रूम में अच्छे से धो चुके हैं, तो आ गए हैं बाहर सीढ़ी के पास ना। सीढ़ी बहुत दिन से नहीं धुली थी, जब उस दिन धोए थे ना तभी की धुली थी। वैसे इतना गंदा होता नहीं क्योंकि अंदर है तो उतना नहीं होता है ना, उतना आना जाना किसी का होता है, लेकिन फिर भी बीच बीच में धो दीजिए ना तो अच्छा लगता है। तो मेरा रूम भी धुल गया और सीढ़ी भी धुल गया।
तो यहाँ पे ना यहीं ऊपर से ही नीचे तक पानी मार दे रहे हैं। हम नीचे पानी लेकर नहीं जाने वाले हैं क्योंकि ना अभी मुझे इनका खाना भी बनाना है और टाइम का ना ऐसे जब काम स्टार्ट करिए तो टाइम ऐसे भागता है ना कि कुछ समझ में नहीं आता है कि कहाँ चला गया टाइम। तो यहाँ पे पाइप से पानी पहले तो मार दिए थे, लेकिन यहाँ पे ना सीढ़ी में पानी बहुत ज़्यादा स्टोर रह जाता है, उसको झाड़ू लगा के निकालना ज़रूर पड़ता है। तो बस झाड़ू से अच्छे से पानी निकाल दे रहे हैं और उसके बाद भी इसको सुकून नहीं मिलेगा ना सीढ़ी को। अभी मुझे ना फिर मॉप से लेकर आना पड़ता, मॉप से लेकर नहीं आना, मॉप लाना पड़ता है, फिर मॉप से इसको सुखाना पड़ेगा तब जाके कहीं ये सूखता है। तो आ, सब धोने के बाद मैं आ गई हूँ किचन में क्योंकि सबसे पहला काम है इनका खाना भेजना। और सुबह से जब बच्चे गए ना स्कूल तब से मैं अभी आ रही हूँ किचन में और पूरा किचन एकदम फैला हुआ है क्योंकि बच्चों का बना बना के दिए और उसके बाद मुझे टाइम ही नहीं मिला, मैं उधर ही लग गई थी ना इसीलिए। तो खाना पीना बन चुका है और ये देखिए लंच बॉक्स इनका रखा भी गया है क्योंकि टाइम से रख दिए, मान लीजिए वो आ जाएंगे तो बना रहेगा तो फटाक से दे देंगे। और पंखा चालू करके गए थे लेकिन अभी तक रूम सूखा नहीं है क्योंकि अब थोड़ा सा उतना गर्मी नहीं है और पानी जगह जगह रहता है ना तो टाइम लगता है, तो इसीलिए मॉप लेकर आ गए हैं और पूरा नीचे तक पूरा अच्छे से मॉप से ही सुखा देंगे सीढ़ी उड़ी। और यहाँ पे ला के ना मैं चेयर रख दी। तो पहले आप लोगों को रूम दिखा देते हैं कि मैंने आखिर किया क्या क्या, क्योंकि अभी तक इतना हड़बड़ हड़बड़ में बताया ना। तो जो आंगन में जो टेबल रखी थी वो टेबल ला के सोफ़ा के बगल में रख दिए हैं। आंगन में जो चेयर रखी थी ना वो चेयर भी ला के यहाँ रख दी है। पहले मैं सिंगल सोफ़ा लेकर आई थी लेकिन सोफ़ा दोनों रखने के बाद क्या था ना कि दरवाज़ा बंद नहीं हो रहा था, तो इसीलिए मुझे चेयर रखना पड़ा। तो बस ही अब चलते हैं बाकी का जो भी है makeover वो करके और एकदम रूम को एकदम फर्स्ट क्लास बना लेते हैं। बाकी बता रहे हैं मेरे दिल लायक मैं ऐसा जैसा जो चाहता है ना जितना वो चीज़ हो जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा, तो बस देखते रहिए। तो यहाँ पे जो नया पर्दा था ना वो लेकर आ गए हैं क्योंकि वो वाला जो पर्दा निकाले हैं सब धो देंगे। धोने के बाद फिर कुछ दिन बाद फिर से चेंज कर देंगे क्योंकि एक महीना हो गया था वो पर्दा, भले ही डार्क है उतना पता नहीं चल रहा था कि इतना गंदा है लेकिन फिर भी गंदा हो गया था। तो मैं सोची ये नया पर्दा रखा हुआ है तो लाओ इसी को <laughs> लगा देते हैं। तो अब की बार ना दो दो पर्दा लगाएंगे, तो खिड़की में दो पर्दा लगा दिए हैं। और अब देख रहे हैं कि दरवाजे का कौन सा, इतना सारा पर्दा आया था ना कि उसमें ना ढूंढना पड़ता है कि कौन सा खिड़की का है कौन सा दरवाजे का है। तो बस यहाँ पर आ गए हैं और ये वाला जो दरवाज़ा है इसका भी पर्दा निकाल देते हैं और अब की बार पर्दा सीधा लगाएंगे। <laughs> वो उस बार ना मुझे पता था, लेकिन फिर भी मैं ना उल्टा लगाई थी, क्योंकि मुझे ना अंदर से देखने में, बाहर से थोड़ी जाके पर्दा देखते हैं, अंदर ही से देखते हैं, लेकिन हाँ इस बार बाहर से कर दिए कि बाहर वाले भी देखे कि पर्दा सीधा है। तो बस यहाँ पे पर्दा लगा दिए हैं सारे दरवाजे खिड़की में और सब में दो दो पर्दा लगाए। और ये वाली जो चादर थी ना, वो वाली चादर लेकर आ गए हैं। जो चादर पहले बिछी थी वो भी साफ़ थी, अभी कुछ दिन पहले ही चेंज किए थे। लेकिन ये मेरी बहुत गंदी वाली आदत है कि अगर मैं चेंज करने लगती हूँ, जैसे कि कुछ साफ़ सफाई करने लगती हूँ, तो मेरा मन करता है ना कि सब कुछ चेंज कर दो, सब कुछ बदल दो, ताकि एकदम नया नया लगेगा तो अच्छा लगेगा। तो बस चादर बिछ चुकी है और उसके बाद ले आए हैं मेज पोस्ट। तो ये जो जो टेबल था ना वो थोड़ा सा गंदा है, तो उसके बाद जब तक आप क्लॉथ नहीं डालेंगे तब तक मज़ा नहीं आएगा। तो उसके ऊपर डाल दिए हैं क्लॉथ, लेकिन ना टेबल के ऊपर क्या रखें, अब ये मेरे दिमाग में घूम रहा था क्या रखें। तो मैं ऊपर एक तो <laughs> देख रही थी वहाँ पे फ्लावर पॉट रखा हुआ है ना, तो मैं सोची अगर उसको यहाँ रख देंगे तो फिर ऊपर खाली हो जाएगा, तो मैं क्या करूँ। तो मैं एक ये देखिए कितना अच्छा एकदम जुगाड़ लेकर आए हैं ये घर वाला जुगाड़। अभी आपको उस दिन दिखा रहे थे ना कि ये वाली बॉटल बहुत पुरानी है, इनको गिफ्ट में मिली थी। तो ये उस दिन ये साफ़ कर रहे थे, लेकिन ना ये नीचे से ना फूल गया था, जिसकी वजह से ना ये खड़ा नहीं हो पा रहा था, हमेशा लुढ़क लुढ़क जाता। <laughs> तो ये ना नीचे से इसको ठोक दिए थे, लेकिन मैं इनको मना कर दी। मैं बोली ना बहुत दिन का रखा हुआ है बॉटल, तो इसमें पानी कोई नहीं पिएगा, मेरा मन अंदर से नहीं मान रहा था। तो बस यहाँ पर ले आए हैं और इसी को बनाएंगे फ्लावर पॉट, है ना। बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, पता नहीं अब चलने अच्छा लग रहा है कि नहीं अच्छा लग रहा, लेकिन हाँ मुझे अच्छा लग रहा है। और हम लोग ना बचपन से हम लोग बहुत पैसे वाले यानी बहुत अमीर घर से नहीं है, बस हम लोग ऐसे ही मिडिल फैमिली के लोग हैं। और हमेशा ना ये हकीकत है कि हम लोग का जैसे कि घर चलाना इतना मुश्किल वैसे भी होता है, अल्लाह अल्लाह करके भाई भाई घर चल जाए यही है। तो उसमें ना हम लोग सजावट में उतना पैसा नहीं खर्चा करते। तो हम लोग क्या क्या करते थे ना, ऐसे ही जुगाड़ लगाते थे कि कैसे जुगाड़ लगाएं हम लोग घर धो के साफ़ सुथरा करके, और जो चीज़ हम लोग के पास रहता है ना उसी में हम लोग घर को सजाने की कोशिश करते हैं। और वाकई बताएं तो उसमें बहुत सुकून मिलता था। हाँ अगर ज़्यादा खुश हो गए, बहुत ज़्यादा खुश हो गए कि अरे घर को सजाना <laughs> तो फेरी वाले ना आते थे बेचने के लिए फ्लावर पॉट, और वो ना जोड़ा में देते थे, बीस रुपए जोड़ा, पच्चीस रुपए <laughs> ऐसे। तो वो लोग का हम लोग लेते थे, या तो ज़्यादा खुश हुए तो मेला वेला में गए तो वहाँ से ले लिए, तो घर सज जाता है हम लोग का ऐसे ही। <laughs> तो ना ये अच्छा लगा मुझे, अब पता नहीं आप लोग को कैसा लगा। और लेंगे, आ, मैं बहुत सोची, लेकिन ना बहुत बार ट्राई करी कि कुछ ना कुछ घर के लिए, रूम के लिए लेंगे, लेकिन नहीं हो पाता है ना, थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ता है। तो थोड़ा देखेंगे अगर कुछ पसंद आएगा तो कुछ घर के लिए पक्का लेंगे, जितना ले लिए शायद ये ये बहुत बड़ी बात थी। तो यहाँ पे सोफ़ा का कवर लगा देते हैं और ये सोफ़ा का कवर मैं हमेशा बोलती हूँ, मुझे वाइट पता नहीं क्यों जो क्रीम होता है ना ये आ, मुझे बहुत पसंद आता है। थोड़ा सा लाइट लाइट रहता है ना तो अच्छा, मुझे डार्क नहीं अच्छा लगता है, वाइट। मैं चाहती हूँ कि मेरे रूम में ऐसे ही क्रीम और लाइट गोल्डन कलर का जो होता है ना वो उस तरह का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, जैसे वाइट और गोल्डन का, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पे ये वाला सोफ़ा का कवर बिछा दिए हैं और ये वाला ना बहुत पुराना है, हम लोग फेरी वाले से ही लिए थे, लेकिन बहुत अच्छा मिला। तो बस यहाँ पे लगा दिए हैं, एक कुशन का कवर लगा दिए हैं और बाकी जो लेकर आए थे मैं सोची थी वो वाला भी लगा देंगे, लेकिन ना मुझे ये वाला ज़्यादा अच्छा लगा तो मैं ये वाला लगा दी। और ये देखिए टेबल वाला जो पहले वाला जो प्लास्टिक था ना, जो इसके ऊपर क्लॉथ बिछी थी उसको हटा के और ये वाला जो अंदर जो बिछा था वो वाला यहाँ ला के लगा दिए हैं। और पर्दे में लगा रहे हैं चूड़ी, आप लोग में से ही किसी ने कहा था, मुझे नाम नहीं याद, सॉरी। मैं अधिकतर ऐसा होता है कि मैं बोल तो ध्यान देती हूँ कि उन्होंने बताया था, लेकिन नाम ही भूल जाती हूँ। तो उन्होंने बोला था कि चूड़ी लगा दीजिएगा मैचिंग का, और वाकई बता रहे हैं बहुत अच्छा मुझे ये लगा तो मैं चूड़ी लगा दी हूँ और बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो जब खिड़की में पर्दा लगा दिए ना तो वो हाफ वाला पर्दा नहीं था क्योंकि अब नीचे से पूरा दिख रहा था। तो मुझे ये वाला जो नेट वाला बहुत पुराना पर्दा है, इसका थोड़ा सा उड़ गया है, वो रंग तो नहीं था लेकिन थोड़ा सा हो गया था, तो उसी को लगा दिए हैं। और चलिए अब आप लोग को पूरा लुक एकदम दिखा देते हैं। तो ये देखिए जो पहले वाला दरवाज़ा था इसमें भी दो पर्दे लगा दिए हैं। और ये देखिए फाइनल लुक। और बताइएगा ज़रूर ज़रूर बताइएगा कि अब कैसा लग रहा है। मुझे नहीं लगता कि अब इसमें कुछ चेंज करने वाला है और आप लोगों को भी ना ये बहुत प्यारा लगेगा, ये मैं जानती हूँ। तो मुझे बहुत प्यारा लगा। और इसी में अभी आप जो है आप छोटा मोटा कुछ काम करना है, मुझे अब ये छोटा मोटा कुछ बड़ा काम नहीं करना है, जैसा है वैसा बहुत अच्छा है। और आज का व्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे, आप लोगों का इंतज़ार करेंगे। अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे कल नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।